Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है ये सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं IGNOU के कल होने वाले फेसबुक लाइव सेशन के बारे में, जिसका नाम है Hello IGNOU Programme. ऑलरेडी एक प्रोग्राम कंडक्ट कराया जा चुका है, कल से फिर ये कंडक्ट कराया जा रहा है, लेकिन इसमें क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होने वाली है कल में, काफ़ी ज़्यादा जो सभी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल होने वाली वो चीज़ें मैं बताने वाला हूं, ताकि आप कल वो क्वेश्चंस कर पाएँ जिस भी रीजनल सेंटर से आप बिलोंग करते हैं। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी कल होने वाली है आपके क्वेश्चन के लिए, जो भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो कल आप पूछ सकते हो, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है कल का लाइव सेशन जो Hello IGNOU होने वाला है, तो उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। और डिफरेंट रीजनल सेंटर से काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, उसको मैं बता, बताऊँगा ही, क्योंकि लगातार अभी अपडेट्स आ रहे हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इस तरह के लेटेस्ट अपडेट वीडियोस IGNOU से रिलेटेड आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। वीडियो को स्टार्ट करते कर जो लाइव सेशन होने वाला है उसमें जो जुड़ने वाले जो भी जो भी लोग हैं उनके बारे में मैं एक बार बता दूं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Delhi one, Delhi two, Delhi three regional centre से उनके तीनों रीजनल डायरेक्टर जो है तीनों रीजनल रीजन से दिल्ली वन, दिल्ली दिल्ली थ्री के जुड़ने वाले हैं उनके रीजनल डायरेक्टर, जो कि संजीव पांडे, अशोक शर्मा एंड आनंद शर्मा जी हैं, डॉक्टर कानंद शर्मा जी हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी रीजनल सेंटर के स्टूडेंट सवाल कर सकते हैं, जो कि हैं डॉक्टर श्रीकांत महापात्रा जी, जो डायरेक्टर आरएसडी हैं रीजनल सर्विसेज डिवीज़न के। इन रीजनल सर्विसेज डिवीज़न आपको पता होगा सभी regional centre regional services division के अंडर में काम करते हैं, उन सारी एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करती है। जो भी आपका सवाल है, अभी जो भी रीजनल सेंटर कोई गाइडलाइन लगा निकालने में पीछे हो, खासकर जो है असाइनमेंट को गाइडलाइन को लेकर, प्रैक्टिकल थियरी, जो भी आपका जो भी इशूज़ है, असाइनमेंट्स, प्रैक्टिकल्स, लैब, जो भी लेके आप इनसे डिस्कस कर सकते हो, लाइव सेशन में क्वेश्चन कर सकते हो। इसके साथ साथ आरएसडी से जो है जुड़ेंगी डॉक्टर हेमा पंत जी, और ये तीन रीजनल डायरेक्टर तो रहेंगे ही रहेंगे दिल्ली वन, दिल्ली टू, दिल्ली थ्री के। और जो ऑलरेडी आपको मिलते हैं doctor V P Rupam sir student registration division से, और डॉक्टर के सी के डी प्रसाद जो है ये भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीजन है। दो पा, पांच लोग जो नए जुड़ने वाले हैं वो जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर दो लोग और जो जो आरएसडी से जुड़ रहे हैं। आप जो भी रीजनल सेंटर से जुड़ी जो भी क्वेरीज़ हैं, जिस भी रीजनल सेंटर पे अभी कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, उसके लिए आप डायरेक्ट इनसे बोल सकते हो, ताकि उन पे एक्शन लिया जाए, जल्दी से उनको बोला जाए, वो चीज़ें गाइडलाइन रिलीज करें क्लियरली, ताकि आप लोग उस पर एक अपना जो है आगे फर्दर प्रोसेस कर सको। तो ये कल का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या बातें होंगी मैं आपको बाद में बताऊंगा ही। आप सेशन लाइव कल एक ग्यारह बजे से देख सकते हैं, फेसबुक पे भी, आप फेसबुक पे और यूट्यूब दोनों पे लिंक मिल जाएगा आपको, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में एक्टिवेट कर दूंगा, कल आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। जैसे कि आपको पता है डिफरेंट रीजनल सेंटर से जो है लगातार अपडेट्स आ ही रही हैं। एक सर्कुलर उससे पहले आया है, जो कि ये सर्कुलर लगातार आ ही रहा है कि अब चौबीस से आपको पच्चीस से इकतीस तक सभी regional centre, regional evaluation centre बंद रहेंगे। हालांकि ये जो है गाइडलाइन जो दिल्ली में जो है बढ़ा दी जाती है लॉकडाउन, उसके बेस पे निकाला जा रहा है और कई स्टेट में भी जो लॉकडाउन को एक्सटेंड किया जाता है उसके बेस पे ये निकाला जा रहा है। अभी हो सकता है जून में ओपन होने की प्रक्रिया शुरू हो जाए, तो डोंट वरी। अब डिफरेंट रीजनल सेंटर में पहला जो अपडेट है RC Darbhanga की तरफ से अपडेट आए, तीन अपडेट किए गए हैं आज। और पहला अपडेट जो है कि ये किया गया कि status of online assignment submit term June twenty twenty तेईस मई तक जिन्होंने असाइनमेंट सबमिट कर दिया है उनका यहाँ पे लिस्ट जारी कर दिया है, इसमें अपना नाम देख लीजिए। सेकेंड अपडेट जो है कॉन्टैक्ट फॉर रीजनल सेंटर, जो भी क्वेरी करने के लिए यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आप, नीचे दिया गया है नंबर, ठीक है, और ऊपर भी दिया गया है, इनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आप जो भी आपकी क्वेरी है दरभंगा रीजनल सेंटर से, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट जो है फेसबुक का, सॉरी व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया गया है, उसका लिंक यहाँ पे शेयर किया गया है सभी एल एस सी वाइज, तो इस पर आप ज्वाइन वेरियस एक्टिविटीज़ जो भी हो, होती रहेंगी व्हाट्सएप ग्रुप में आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा जो है आपके एल एस सीज द्वारा, तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दरभंगा रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। जो नेक्स्ट अपडेट है रघुनाथगंज रीजनल सेंटर से अभी तक जिन्होंने असाइनमेंट सबमिट किया है उसकी लिस्ट जारी कर दी गई है, तो इसमें आप असाइनमेंट सबमिट करेंगे तो इस लिस्ट में अपना अपना नाम देख सकते हैं। यहाँ पे लिस्ट अभी डाउनलोड हो जाएगी इसमें, ठीक है, इस पर आप देख लीजिएगा डाउनलोड करके ये लिस्ट आ गई है। तो इसमें जितने भी अभी तक सबमिट किए हैं सबका इसमें लिस्ट आ चुका है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट जो है पटना रीजनल सेंटर से है, एम एल I S और बी एल I S की जो है जो है ऑनलाइन इंडक्शन मीटिंग कराई जा रही है, तो उसका शेड्यूल है ये, ठीक है, आप देख लीजिए, गूगल मीट के थ्रू कराया जाएगा। यहाँ पे यूट्यूब पे भी मिल जाएगा बाद में आपको अपलोडेड, तो वहाँ से भी आप कर सकते हो, देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। श्रीनगर रीजनल सेंटर से एम ए पी सी के लिए जो है गाइड जो है गूगल एक लिंक जारी किया गया है गूगल मीट का, यहाँ से आप उनका वर्चुअल जो है वाइबा कंडक्ट होगा जो है, ये पोस्टपोन किया गया था जो है इनके स्पेशलिस्ट जो हैं उनकी फैमिली में किसी की डेथ की वजह से, तो इसे रीशेड्यूल कर दिया गया है था, अभी फिर से छब्बीस को होने वाला है कल। तो आप जो भी श्रीनगर रीजनल सेंटर से हैं एम ए पी सी के स्टूडेंट यहाँ पे जो है कल ज्वाइन कर सकते हैं। बस यही सारी अपडेट्स थी जो कि कल की ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी ये लाइव सेशन जो सभी स्टूडेंट्स में सवाल कर सकते हैं। हालांकि ये लगातार चलता रहेगा डिफरेंट डिफरेंट रीजनल सेंटर के साथ में मिलके अब, तो आप अपना सवाल लगातार पूछते रहिए, जो भी है चीज़ें आप इसमें पूछ सकते हैं। कोई सवाल और है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, मैं जवाब जरूर दूंगा। मिलते हैं नई वीडियो में कोई नए अपडेट के साथ, तब तक नमस्कार, धन्यवाद।